हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में First Paper के लिए इतिहास के जो जो टॉपिक हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, उनका दोस्तों Crash course स्टार्ट किया जा रहा है, जिसमें आज अपना पहला टॉपिक है मौर्यकालीन कला साहित्य एवं विज्ञान। ठीक है, सिलेबस के अकॉर्डिंग ये अपना पहला चैप्टर है। ठीक है, और पहला चैप्टर दोस्तों आज मैं आपको इसमें बताऊंगा। दोस्तों जैसे क्लास के अंदर जो टीचर है वो पढ़ाता है तो वो इतनी सारी चीज़ें नहीं बता पाता, इसलिए आपको किताब पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, लेकिन दोस्तों आज मैं आपको इसमें ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ जिससे आपको मतलब किताब, ये क्लास देखने के बाद में आपको किताब की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो दोस्तों जो ये क्लास है इसको पूरे पूरी देखना और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को दबाना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। ठीक है, देखो पहला टॉपिक है अपना इसमें मौर्यकालीन स्थापत्य कला। ठीक है, सिलेबस में पहला ही पहला पॉइंट है ये वाला। अब देखो स्थापत्य कला में क्या क्या आता है वो मैं आपको इसमें बता देता हूँ। तो स्थापत्य कला की सबसे पहले मैं बात करूँ तो देखो महल निर्माण, स्तूप निर्माण, शिलालेख, स्तंभलेख, गुहालेख। ठीक है, ये स्थापत्य कला के अंतर्गत अंतर्गत आते हैं। ठीक है, देखो इस स्तूप निर्माण, ठीक है, स्तूप निर्माण में क्या आते हैं तो शारीरिक स्तूप, पारिभाषिक स्तूप, उद्देशिका स्तूप और पूजार्थक स्तूप। ठीक है, शिलालेखों में बृहत शिलालेख और लघु शिलालेख और स्तंभ लेख में बृहत स्तंभ लेख, लघु स्तंभ लेख। ठीक है, ये दोस्तों स्तंभ लेख में जैसे अगर आपने कल मौर्यकालीन मौर्य साम्राज्य के अगर क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो वो जरूर देख लें। ठीक है, उसमें दोस्तों लघु स्तंभ के मिलान वाले क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है, और ये ऐसे प्रश्न है वो काफ़ी बार परीक्षा के अंदर भी पूछा जा चुका है कि ये चार लघु स्तंभ दिए गए थे मिलान करने के लिए कि वो कहाँ कहाँ पर है। ठीक है, तो देखो इसमें पहला अपना इसमें पढ़ेंगे मौर्य काल के अंदर जो स्थापत्य कला में महल निर्माण, पहला नंबर का आता है अपना इसमें महल निर्माण। तो इसमें देखो भारतीय इतिहास में महलों की विकसित परंपरा मौर्यकालीन युग से प्रारंभ हुई थी। ठीक है, यानी कि महल निर्माण की जो परंपरा है, ठीक है, वो कब से प्रारंभ हुई थी तो वो मौर्य काल से प्रारंभ हुई थी दोस्तों महल निर्माण की परंपरा। ठीक है, यहाँ पर महलों के निर्माण में लकड़ी के स्थान पर पहली बार पत्थर का प्रयोग किया गया था। ठीक है, यानी कि जैसे परीक्षा के अंदर प्रश्न आ जाए कि कौन से काल में महलों के निर्माण में लकड़ी के स्थान पर पहली बार पत्थर का प्रयोग किया गया था? तो वो किया गया था दोस्तों मौर्य काल में, ठीक है। तो समझ में आ गया। तो इसका देखो, महलों का निर्माण में लकड़ी के स्थान पर पहली बार पत्थर का प्रयोग किया गया था। अब देखो आगे, इस काल में बनाए गए महल कलात्मक सुंदरता की दृष्टि से सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं। यानी कि सुंदरता की जो दृष्टि से जो महल है मौर्य काल में सर्वश्रेष्ठ माने जाते थे, ठीक है, और माने जाते हैं। देखो, मौर्य काल में बुलंदी बाग से लेकर कुम्हार गांव तक परकोटे का निर्माण करवाया गया था। यानी कि मौर्य काल में बुलंदी बाग से लेकर कुम्हार गांव तक परकोटे का जो निर्माण है वो करवाया गया था, ठीक है। देखो, जबकि कुम्हार गांव का लकड़ी का महल सर्वश्रेष्ठ इमारत थी। देखो, कुम्हार गांव के अंदर लकड़ी का महल भी था जो सर्वश्रेष्ठ इमारत मानी जाती थी मौर्य काल में, ठीक है। आगे देखो, मेगस्थनीज ने अपने वर्णन में चंद्रगुप्त मौर्य के महलों की प्रशंसा की है। अब ये मेगस्थनीज कौन था? तो दोस्तों मेगस्थनीज है ये सेल्यूकस निकेटर, ठीक है, सेल्यूकस निकेटर याद रखना आपको। सेल्यूकस निकेटर का दोस्तों राजदूत था कौन? ये मेगस्थनीज। और ये चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान ये भारत आया था और इन्होंने इंडिका नामक एक पुस्तक लिखी थी, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और देखो, जो ये सेल्यूकस निकेटर है, इनकी एक पुत्री थी जिसका नाम था हेलेना। क्या नाम था? हेलेना। और उस हेलेना का विवाह है वो चंद्रगुप्त मौर्य के साथ में हुआ था, ठीक है। तो मेगस्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक में वर्णन किया है कि चंद्रगुप्त मौर्य के महलों की प्रशंसा के बारे में वर्णन किया है उसमें, ठीक है। और इनके महलों के बारे में कहा है कि इसके महल ईरान के शासक मूसा के महलों से सर्वश्रेष्ठ है, ठीक है। किसने कहा है ये? मेगस्थनीज ने कहा है। किसके बारे में कहा है? तो चंद्रगुप्त मौर्य के महलों के बारे में कहा है कि ये महल है, ये ईरान के शासक मूसा के महलों से सर्वश्रेष्ठ है, ठीक है। आगे देखो, बिंदुसार और अशोक के काल में इन महलों में केवल परिवर्तन किया गया था, यानी कि इन महलों में सिर्फ और सिर्फ परिवर्तन किया गया था, ठीक है, बिंदुसार और अशोक के काल में, ठीक है। देखो अशोक ने तक्षशिला में 80 स्तंभों पर आधारित राजभवन का निर्माण करवाया था। तक्षशिला के अंदर 80 स्तंभों पर आधारित, यानी कि 80 स्तंभ के ऊपर टिका हुआ था, ठीक है, ये राजमहल यानी कि राजभवन का निर्माण है वो करवाया था किसने? अशोक ने, ठीक है, तक्षशिला में। अब दोस्तों देखो अपना इसमें दूसरा नंबर का आता है स्तूप निर्माण, ठीक है। देखो पहला नंबर तो अपन ने पढ़ लिया मौर्य निर्माण, सॉरी महल निर्माण, ठीक है। दूसरा है इसमें स्तूप निर्माण। अब आज अपन इसमें स्तूप निर्माण पढ़ते हैं, ठीक है। तो देखो स्तूप निर्माण में क्या आता है, दूसरा नंबर का है स्तूप निर्माण। देखो इनका निर्माण समाधि स्थलों पर किया जाता था, ठीक है। जहाँ समाधि स्थल होते थे वहीं पर इन स्तूपों का निर्माण किया जाता था, ठीक है। अर्थात किसी व्यक्ति की अस्थियों को पिटेरी नुमा बॉक्स में बंद करके जमीन में दफना दिया जाता है। यानी कि दोस्तों आप सभी को पता होगा कि जैसे क्रिश्चियन है और भी बाकी कई है, जैसे मुसलमान भी हैं, वो क्या करते हैं, जैसे व्यक्ति को दोस्तों एक बॉक्स में बंद करके और ज़मीन में गाड़ देते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों किसी व्यक्ति की अस्थियों को पिटेरेनुमा एक बॉक्स होता है, उस बॉक्स में दोस्तों बंद करके ज़मीन में उसकी अस्थियों को दफना दिया जाता है, ठीक है। और उसके ऊपर अर्धचंद्राकार आकृति का ढांचा बना दिया जाता है, ठीक है। वो होता है दोस्तों स्तूप निर्माण, ठीक है। लेकिन कई बार महत्वपूर्ण तिथि की याद में भी स्तूपों का निर्माण किया जाता है, ठीक है। वैसे महत्वपूर्ण तिथियों के को याद रखने के लिए भी दोस्तों स्तूपों का निर्माण किया जाता है, ठीक है। और वैसे मैंने आपको बता ही दिया कि अस्थियों को पिटेरिनुमा बॉक्स में बंद करके ज़मीन में दफना दिया जाता है, ठीक है। और उसके ऊपर अर्धचंद्राकार आकृति का एक ढांचा बना दिया जाता है, उसको स्तूप कहते थे, ठीक है। देखो स्तूप चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। चार प्रकार के कौन-कौन से? तो एक है शारीरिक स्तूप, एक है परिभाषिक स्तूप, और एक है उद्देशिका स्तूप, और एक है पूजार्थक स्तूप। ये चार प्रकार के स्तूप पाए जाते हैं, ठीक है। दोस्तों अगर आप रोजाना मेरे साथ में ऐसे चलते रहे तो मात्र और मात्र दोस्तों एक महीने के अंदर फर्स्ट पेपर का जो कोर्स है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा नंबर के हैं दोस्तों, 30 नंबर इतिहास के हैं। और मैं, मैं चाहता हूं कि सबसे ज़्यादा नंबर है वो आपको इसी में ही प्राप्त हो। 120 प्लस नंबर लाने की दोस्तों मैं गारंटी देता हूं अगर आप मेरे साथ में चल रहे हैं तो, ठीक है। क्योंकि First Paper में भी काफ़ी कुछ चल रहा है, ठीक है। मॉडल पेपर टेस्ट सीरीज चल रही है, स्कूल मैनेजमेंट की टेस्ट सीरीज चल रही है, ठीक है। तो देखो पहला, पहला आता है इसमें शारीरिक स्तूप। तो शारीरिक स्तूप क्या होते हैं? तो महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर इन स्तूपों का निर्माण करवाया गया था। शारीरिक स्तूप समझ गए, महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर इन स्तूपों का निर्माण करवाया गया था, वो होते हैं दोस्तों शारीरिक स्तूप, ठीक है। दूसरा है इसमें पारभाषिक स्तूप। तो दोस्तों पारभाषिक स्तूप क्या होता है? तो महात्मा बुद्ध की वस्तुओं पर इन स्तूपों का निर्माण करवाया गया था, ये कहलाते थे दोस्तों पारभाषिक स्तूप। शारीरिक स्तूप के बारे में मैंने आपको बताया कि अवशेषों पर, महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर इन स्तूपों का निर्माण करवाया गया था। तो देखो अवशेषों पर यानी कि शरीर के अवशेष थे तो शारीरिक अवशेष हो गए। पारिभाषिक स्तूप तो यानी कि जो, अ, महात्मा बुद्ध की जो वस्तुएं थी, ठीक है, वो परिभाषित करती थी कि ये किससे संबंधित थी, क्या-क्या है। तो वो वस्तुओं को दोस्तों, वस्तुओं के ऊपर जो स्तूपों का निर्माण करवाया गया था उनको पारिभाषिक स्तूप कहते थे, ठीक है। तीसरा है इसमें उद्देशिका स्तूप। तो देखो उद्देशिका स्तूप में महात्मा बुद्ध के जीवन से संबंधित विभिन्न स्थानों पर बनाए गए स्तूप कहलाते हैं उद्देशिका स्तूप, ठीक है। कौन से कहलाते हैं? उद्देशिका स्तूप। महात्मा बुद्ध के जीवन से संबंधित विभिन्न स्थानों पर बनाए गए स्तूप उद्देशिका स्तूप, ठीक है। चौथा है इसमें पूजार्थक स्तूप, यानी कि बौद्ध धर्म में श्रद्धा प्रकट करने के लिए इन स्तूपों का निर्माण करवाया गया था। ये होते हैं दोस्तों पूजार्थक स्तूप। तो मैंने आपको बताया था कि इस जो स्तूप है वो चार प्रकार के होते हैं, ठीक है, और चारों के नाम मैंने आपको इसमें बताए हैं। तो देखो यहाँ पे मैं पूछ रहा हूँ कि विश्व का सबसे बड़ा स्तूप कौन सा है? तो दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा स्तूप है वो बोरोबुदुर स्तूप है। कौन सा है? बोरोबुदुर स्तूप है जो इंडोनेशिया में पड़ता है, ठीक है। बोरोबुदुर स्तूप है जो इंडोनेशिया में पड़ता है, ये विश्व का सबसे बड़ा स्तूप है, ठीक है।
दूसरा देखो इसमें भारत का सबसे बड़ा स्तूप कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा स्तूप है सांची का स्तूप जो मध्य प्रदेश में है। सांची का स्तूप जो मध्य प्रदेश में है ये भारत का सबसे बड़ा स्तूप कहलाता है। ठीक है, भारत का सबसे बड़ा स्तूप कौन सा कहलाता है? सांची का स्तूप मध्य प्रदेश में है वो। ठीक है, तीसरा देखो विश्व का सबसे प्राचीन स्तूप कौन सा है? तो विश्व का सबसे प्राचीन स्तूप कहलाता है वो है दोस्तों विप्रहवा स्तूप जो नेपाल में है। ठीक है, विप्रहवा, ठीक है, विप्रहवा को जो विप्रहवा का जो स्तूप है वो नेपाल में है। ये विश्व का सबसे प्राचीन स्तूप माना जाता है। और भारत का सबसे प्राचीन स्तूप है वो कौन सा माना जाता है? तो भरहुत का स्तूप जो मध्य प्रदेश में है, भरहुत का स्तूप जो सबसे प्राचीन स्तूप माना जाता है भारत का। ठीक है, विश्व का तो दोस्तों सबसे प्राचीन है वो विप्रहवा स्तूप नेपा, नेपाल में है, वो सबसे प्राचीन है। ठीक है, ये आपको चारों के चारों हैं वो याद रखने हैं। ठीक है, अब देखो बोरोबुदुर स्तूप का निर्माण शैलेंद्र वंश के राजाओं के द्वारा करवाया गया था। ठीक है, बोरोबुदुर स्तूप का जो निर्माण है वो शैलेंद्र वंश के राजाओं द्वारा करवाया गया था। अब देखो सारनाथ का स्तूप, सारनाथ का स्तूप कहाँ पर है? तो ये वाराणसी में है। और वाराणसी में, वाराणसी कहाँ पर पड़ता है? तो ये उत्तर प्रदेश में पड़ता है। ठीक है, तो सारनाथ का स्तूप है वो कहाँ पर है? वाराणसी यूपी में स्थित है। इसे धमेख तथा मृगशिखावन भी कहा जाता है। ठीक है, यानी कि दोस्तों इसको क्या कहा जाता है? धर्मेख तथा मृगशिखावन भी कहा जाता है। किसको? सारनाथ के स्तूप को। देखो इसका निर्माण मौर्य वंश के शासक अशोक द्वारा करवाया गया था, जिसमें पूर्ण रूप से ईंटों का प्रयोग किया गया था। ठीक है, पूर्ण रूप से ईंटों का प्रयोग किया गया था सारनाथ के स्तूप में। ठीक है, आगे देखो अमरावती स्तूप, तो अमरावती स्तूप में देखो आंध्र प्रदेश। ठीक है, अमरावती स्तूप को धान्य कटक भी कहा जाता था। ठीक है, अमरावती स्तूप को धान्य कटक भी कहा जाता था, जो एकमात्र स्तूप था जिसका निर्माण पूर्णतः संगमरमर से किया गया था। ठीक है, जिसका निर्माण है वो संगमरमर से किया गया था, ऐसा दोस्तों एकमात्र ये स्तूप है। ठीक है, जिसका निर्माण संगमरमर से किया गया था, तो वो कौन सा है? तो अमरावती स्तूप, ठीक है, आंध्र प्रदेश में है ये, ठीक है। दोस्तों फर्स्ट ग्रेड में एक प्रश्न तो आपको ऐसा पूछा जाएगा मिलान वाला, ठीक है, और वो स्तूपों से संबंधित ही पूछा जाएगा, ठीक है। अमरावती स्तूप कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में, और इसे धान्य कटक भी कहा जाता है, और ये एकमात्र ऐसा स्तूप है जिसका निर्माण है वो संगमरमर से किया गया था। देखो इस स्तूप में गुप्त शासकों के नाम भी सम्मिलित माने जाते हैं, ठीक है, समझ में आ गया इतना। अशोक ने अपने शासनकाल में कुल चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण करवाया था। अब देखो आप, अशोक ने अपने शासनकाल के अंदर चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण करवाया था, ठीक है। अब कितने हो जाते हैं दोस्तों, ठीक है। अब देखो तीसरा आता है अपना शिलालेख और अभिलेख, ठीक है। आप शुरू में देखा मैंने आपको बताया था कि महल अपन ने पढ़ लिया है, स्तूप भी अपन ने पढ़ लिया है, चारों मैंने स्तूप आपको बता दिए। शिलालेख के बारे में दोस्तों आज मैं आपको बता देता हूं, और कल अपन इसमें वृहद और लघु शिलालेख के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों शिलालेख के बारे में बता देता हूं थोड़ा सा मैं आपको। देखो दोस्तों शिलालेख, ठीक है, शिलालेख या अभिलेख जिसको अपन एक ही बोलते हैं। देखो अभिलेखों के अध्ययन करने वाली विज्ञान को दोस्तों एपिग्राफी कहते हैं, या दोस्तों अपन इसको ऐसे भी बोल देते हैं कि अभिलेखों का अध्ययन करने को क्या कहते हैं, तो एपिग्राफी कहते हैं, ठीक है। या शिलालेखों के अध्ययन को क्या कहते हैं, एपिग्राफी कहते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है एपिग्राफी है वो शिलालेख या अभिलेखों के अध्ययन करने वाले विज्ञान को कहते हैं। देखो अशोक ने ईरानी राजा द्वारा दारा, ठीक है, ईरानी राजा था कौन, दारा, ठीक है, ईरानी राजा दारा से प्रेरित होकर अभिलेख स्थापित करवाए थे, किसने, अशोक ने, ठीक है। सर्वप्रथम 1750 ईस्वी में अशोक के अभिलेखों का पता टिफेंथर ने लगाया था। देखो सर्वप्रथम 1750 ईस्वी में अशोक के अभिलेखों का पता है वो टिफेंथलर, याद रखना ये नाम आपको याद रखना है, टिफेंथलर, ठीक है, इन्होंने लगाया था दोस्तों 1750 ईस्वी में सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों का पता, ठीक है। और आप सभी को पता है अठारह में सर्वप्रथम पढ़ा गया था। आगे देखो, आगे है इसमें, जबकि सर्वप्रथम अठारह ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप ने इनको पढ़ा था। यानी कि पहली बार अशोक के जो शिलालेख थे, जो अभिलेख थे, ठीक है, उनको किसने पढ़ा था? तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। कब पढ़ा था? तो अठारह ईस्वी में पढ़ा था इनको, ठीक है। देखो अशोक के अभिलेखों की भाषा तीन थी। अशोक के जो अभिलेखों की जो भाषा थी वो कितने प्रकार की थी? तो वो तीन प्रकार की थी दोस्तों, ठीक है। कौन कौन सी? प्राकृत, अरेमाइक और यूनानी, ठीक है। ये अशोक के अभिलेखों की भाषा तीन थी ये, ठीक है। और अब आगे मैं आपको देखो थोड़ी सी और बता देता हूँ आगे, ठीक है। देखो अभिलेखों की लिपियां हैं वो चार थी। अभिलेखों की जो लिपियां हैं वो चार थी, ठीक है। ऊपर क्या था? ऊपर था दोस्तों इसमें देखो अभिलेखों की भाषा कितनी थी? तीन, ठीक है। यहाँ पे क्या पूछा है? अभिलेखों की लिपियां कितनी थी? तो लिपियां थी दोस्तों चार। कितनी थी? चार। कौन कौन सी? ब्राह्मी, खरोस, खरोष्टी और यूनानी और अरेमाइक, ठीक है। तो ये चार प्रकार की दोस्तों लिपियां थी, ठीक है, अभिलेखों की। ये आपको याद रखना है। भाषा तीन प्रकार की, लिपियां चार प्रकार की थी, ठीक है। जिसमें देखो ब्राह्मी लिपि है, इसमें देखो बाएं से दाएं लिखी जाती है, यानी कि आपको याद रखना है ब्राह्मी से इसमें ब पहले आता है तो ब भी आपको इसमें याद रखना है, यानी कि ब से ब, बाएं से दाएं लिखी जाती है ब्राह्मी लिपि, ठीक है। दूसरी है इसमें खगोष्ठी लिपि, सॉरी खरोष्ठी लिपि। इसमें देखो ये दाएं से बाएं लिखी जाती है, यानी कि ब्राह्मी लिपि है वो बाएं से दाएं और खरोष्ठी लिपि है ये दोस्तों दाएं से बाएं लिखी जाती है। देखो अशोक के अधिकांश अभिलेख ब्राह्मी लिपि में लिखे गए थे हैं। अशोक के जो अधिकांश अभिलेख हैं वो ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, लेकिन दो अभिलेख खगोष्ठी लिपि में भी लिखे गए हैं। दो अभिलेख है वो खरोष्ठी अभिलेख में, सॉरी खरोष्ठी लिपि में भी लिखे गए हैं। कौन कौन से हैं वो? तो एक तो है मानसहरा और एक शाहबाजगढ़ी, ठीक है। ये दो अभिलेख ऐसे हैं जो खरोष्ठी लिपि में लिखे गए हैं और ये कहाँ पर हैं? तो ये दोस्तों पाकिस्तान में है, ठीक है, पाक यानी कि पाकिस्तान में है। मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी अभिलेख पाकिस्तान में है, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। आगे देखो अशोक के दो अभिलेख अरेमाइक लिपि में लिखे गए थे, कौन कौन से? तक्षशिला और लंगमान। लंगमान कहाँ पर है? तो ये अफगानिस्तान में है, ठीक है। तो अशोक के दो अभिलेख है वो अरेमाइक लिपि में भी लिखे गए हैं, ठीक है। देखो कांधार के पास सर एक कुन्हा अभिलेख मिला जो यूनानी व अरेमाइक भाषा तथा लिपि में लिखा हुआ था, ठीक है। कांधार के पास में सर एक कुन्हा अभिलेख मिला जो यूनानी व अरेमाइक भाषा तथा लिपि में लिखा हुआ था, अर्थात यह अभिलेख द्विभाषीय तथा द्विलिपीय माना गया है। द्विभाषीय और द्विलिपीय माना गया है ये अभिलेख, ठीक है, ये आपको याद रखना है। देखो एरगुड़ी अभिलेख आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। ये ब्राह्मी व खगोष्ठी यानी कि खरोष्ठी, ठीक है, जो एरगुड़ी अभिलेख है जो आंध्र प्रदेश में पड़ता है, ये दोस्तों ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि में लिखा हुआ है, अर्थात यह द्विलिपीय अभिलेख है था, ठीक है, याद रखना है। देखो कई स्थानों पर अशोक से पहले के अभिलेख मिले जिनकी संख्या तीन है। महास्थान अभिलेख जो बांग्लादेश में है, अहरार अभिलेख जो उत्तर प्रदेश में है और बड़ली अभिलेख जो अजमेर राजस्थान में है, ठीक है। ये तीन अभिलेख ऐसे हैं, ठीक है, जो अशोक से पहले के अभिलेख ये मिले हैं, ठीक है। तो कल दोस्तों अपन ने ये अभिलेखों के दो, दो प्रकार मैंने आपको बताए थे, लघु अभिलेख और बृहत अभिलेख। ये दोस्तों अपन कल पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें कौन-कौन से लघु में आते हैं, कौन-कौन से बृहत में आते हैं, सब पढ़ेंगे। तो दोस्तों रोजाना Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल, अ, के वीडियो देखते रहें और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।